गुड मॉर्णिंग इश्रेंड्स आज का टॉपिक है एपरेंट डेप्थ हमें रिफ्रेक्शन को पढ़ रहे हैं एपरेंट डेप्थ होता क्या है सबसे पहले जाना जरूरी है जब भी हम स्विमिंग पूल के पास खड़े हैं स्विमिंग पूल के भाग खड़े तो हम आपको जो बॉटम है वह हमेशा उपर उठावा दिखाई देगा जाए आप गिलास में देख रहे हो पानी में देख रहे हो कुछ भी टेंसर मीटम ले लिए लिए पेपर वेट होता है वो लिए सकते हैं स्विमिंग पूलो बोले सकते हैं कुछ भी चीज अगर वह उसका बॉटम में तो बोटम में थोड़ सा उपर उठाव देगी एक एजम्पल यह भी है कि आपने एक वाटर लिया उस वाटर में आपने इसको डॉप कर दिया और डॉप करने के बाद आप को आप देखोगे कि ये भी आपको थोड़ा उपर उठावे देख देरा तो वॉट is the meaning of this क्या मतलब है इसका क्या फिनोमेना इसके पीछ है ऐसा क्यों हो रहा है तो हम इस स्टेटी करते हैं प्लिज आईए एप्रेंट टेप्थ हमारा टॉपिक है आप अब यह बोटम इस दावरिजनल देप्थ ऑफ दिस सर्फेस यह पुरे सर्फेस लिए यह डैंसर मीडिया में इस अब डैंसर मीडिया नाम देंगे इस इस अब देंसर मेडिया एंड आप लोग खड़े हूँ है इस इस अ मेडियम वर्ट गए लिए इस बॉर्टम को देखीने के लिए इस बॉर्टम को देखेने के लिए आपके पास क्या है मैंने आपको पहले बताया हुआ है आगर आप किसी भी चीज़ की इमेड डैंज को देखते हैं तो महां से दो रिस आना यह क्लंपल सरी है और वह दोनों डैंसरyes में एंटर होएंगी आइज में एंटर होने के बाद हमारी इमेज उसी की डारेक्शन में कहीं नहीं बनती है कि से मिया अगर मुझे इस बॉटम को देखना इस पॉइंट को तो दो इमेज बन सकती है तो तो मैं यहां पर खड़ा हूं सपोस्ट करो मैंने यहां से एक नॉर्मल ड्रॉट रहा कि इस बॉटम से एक नॉर्मल गया कि टैंसरे मीडियम जा रहा है यहां डेंसरे मीडियम यहरे मीडियम है यह इंसीडेंट और यह रिफ्रेक्टिट रीफ्रियम है यहां से हम देखे में उनक cutting यह स्फ... नहीं नहीं होंभा तो आंसर है मूँऊ cha है मूइ इक्वलटो शाइन आइ अपॉनव साइन आ र होता है टो शाइन आए त Gracie आपॉनव साइन ум वह गया अपनी है हम देखेंगे साइन अपं इकने कर Tian और यो पाउन मियू इक्वल टू साइन आर ऐसके आज पर गतना हो गया जीरो और में इसको ढूरी जीरो टेकरी तो इंसिदेंट रे और नॉर्मल रे दोने जी रो डिकरी भाजाएंगी तो बिलकुल नॉर्मल चली नहीं नॉर्मल पर सीरो डेकरी हो गया I अब यह तो कि वह समझाने के लिए थापको इसमें कुछ नहीं है सब इसके बाद मैंने एक लाइंग को और ड्रॉट करा और उस लाइंग को मैंने यहां पर ड्रॉट कर आ सब्सक्राइब करें गया इसे ड्रॉट कर लिया है यहां पर नॉमल है इस दॉटेब लिए नॉमल देश्टेब लाइं इस दॉटेब लाइं कि नॉर्मल है कि जब यहां से इंसिडेंट रही और आप जानते हैं जब डैंसर से रेल मीडियम में कोई भी लाइट जाती है तो वह हमेशा जब भी लाइट है डैंसर से रेल मीडियम जाती है तो रेज हमेशा अबे फिरॉम्दा नॉमल होती है अबे फिरॉम्दा नॉर्मल तो यह लाइट एक जाएगी यह इस चाहिए बच्चो जब इस टैसे जाएगी मैं से बना जेता हूं विसाप नहीं बननी है यह जानी चाहिए थी ऐसे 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 जानी थे यह लेकिन यह टू अवे फ्रॉम्दा नॉर्मल बेंड हो गई और आप यहां पर आप खड़े हुए हैं यह आपकी आईज है और यह आपका रेटिना पूरा बन जाना है और इस टैप से आपके दोनों पॉइंट पर आखो पर यह लाइन्स ड्रो हो जाती है और मैंने आपको बताया था जब भी कोई लाइन्स हमारे ड्रॉइंग आपको पर आइस पर दैन यू विल सी कि यह लाइन्स अगर हम पीछे इस पॉइंट पर मिल गया इसका मतलब यह इमेज यह ना बनकर यहां बन रही है इस अबजेक्ट की इमेज यहां बन रही है जब इस अबजेक्ट की इमेज यहां बन रही है जब इस अबजेक्ट की इमेज यहां बन नहीं यह तोड़ नीचे डॉक्र सत्यापिस है को इतन अप्जिक्ट एक्च्वल में यहां पर है और आपको आइसको शो हो रहा है यहां पर इस्टेट से इमेज टो हो जाएगी this is the actual depth of this this is the real depth sorry this is the real depth and this is the apparent apparent to the eyes to have a upper effect of eye is object to so this is the concept of apparent depth if you can calculate it easily calculate the theory that we are supposed to be refractive index it is the medium one to the effective index of medium one with respect to two how the formula sign I upon sign are यहां से यहां पर जा रहा है तो हम refractive index medium one कर लेंगे with respect to two or sign I upon sign R यहां पर कहीं पर normal से यह 90 degree बनाया एंगल आफ इंसिदेंस बनाया है इनने नॉर्मल से और यह जो है आपका यह reflection angle R हो जाएगा नॉर्मल से जब यह आई है तो यह वाली लाइन और यह वाली लाइन जो है वो पहलर है तो यह भी आई हो जाएगा और अधर यह R है तो इस medium पर यह R है तो यह भी R हो जाएगा नॉर्मल तो अधर विद्रेस्पेक्ट तू मीडियम तू नॉ यू यू इस साइन आई है इसको नाम देता है यह ओ है यह आई है इस पी नाम देदिया इस एक पूद यह मैं अधरे से हमारा यह यह एंगल अधिन्स है यह आर है है और यहां परी यह भर्णा यह भी आर है यह पी ने क्यू से औब हुए है तो बच्चो चhold लेस और इस ऐसलगे इले उल्स?!" सेमेर यह आर हो गया हमारा जब यह आर हो गया तो यू विल सी साइड आई साइड आई कितना है साइड आई हो गया पर्पेंड़कुलर पॉर हाइपोटेनियस तो साइड नाई हो गया टू डिस्ट ऑफ वन ओ पर्पेंड़कुलर हमारे पास पीक्यू और हाइपोटेनियस है ओक्यू सेव यह साइड आज साइड आज इतना हो गया पीक्यू अपॉन क्यू आई इप्यू से पीक्यू ट्रेंसलेट हो गया रिफ्लेक्टिव इंडेस ऑफ वन विद एस्पेट्ट्ट टू कितना आगया क्यू आई अपॉन ओग्यों अगर मैं इस लाइन को यहां ड्रॉन करें यहां पर करूँगा तब बीड रू हो रही है अगर मैं इसको यहां अगर नॉर्मल से थोड़ा सा एंगल पर बन ऩाए जब यह लाइन डो जाएक तो यहां पर लूचाय मैं चाहिमें यहां लूग यहां लूग लूग यहां पर लूग यहां पर भी तो मुझी यहां पर बी का आर नियर पॉइंट्स and will give this condition इसी condition को दे रहे है अभी तो मैंने QI को PI लिख दिया और QO को PO लिख दिया then effective index of 1 with respect to 2 हो जा मेरे पास PI upon PO this is the refractive index of medium 1 आगा मुझे refractive index medium 2 कर निखालना है तो refractive index of medium 2 with respect to 1 इसको reward कर दिजे तो PO upon PI यह मैंने invert कर दिया पूरा जब मैंने invert कर रहो तो यह बन गया रिफ्रेक्टिव index of 1 निखालने विदे इसको यह आया है आगा मुझे इसको reward करना है तो मैं इसको reward कर दूँगा PO upon PI यह जो PO है यह PO मैं मानूँगा पूरी rear depth और PI मानूँगा मैं इतना point जहां मुझे show रहा है हर एक point यहां पर show रहा पूरा bottom यहां पर show रहा तो this is the apparent depth तो refractive index का formula बन गया refractive index of dancer medium बन गया formula PO PO है real depth रियल डेप्थ upon apparent depth रियल डेप्थ अपॉन एप्रेंट डेप्थ हमारे पास यह formula बन कर आया है इस प्रेक्टिव इंडेक्स का यह वाला फॉमुला गया इससे आप अज़ा आप तो इफ्रेक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है मीडियम का रियल डेप्थ पूछी है तो एप्रेंट डेप्थ सकते हो अज़र आपको एप्रेंट डेप्थ पता है कितनी है और इफ्रेक्टिव इंडेक्स पता है मीडियम का तो आप निखा सकते हैं तो एक तो मीडियम यह है अब मैं थोड़ा सब्सक्राइब बता रहा हूं देखिए जड़ा अब अगर मुझे पूछा रहा है आप से कि यह कितना एफ्रेंट हुआ है कितना राइज हुआ है तो राइज निखालने के लिए इस पॉइंट तो निखालने के लिए अगर मैं इस में से इसको मैने सब्सक्राइब ओपी में से पी आइप को मैंने सब्सक्राइब तो राइज कितना हुआ है निकालने के लिए राइज हमारे पास ओ आई ओ पी माइनस पी आई ऑपी को मानना हूं मैंने माना इसे कि इसकी ज़िए डैप्ट है वो मानी एक्ष एक्ष्ट डैप्ट ओपी माइनस पी आई पी आई को मैं यहां से लिख सकता हूं पी आई को लिख दूंगा मैं यहां से PI equal to PO upon refractive index PO upon refractive index this is the H OPH है मेरे पास H minus H upon mu then H is former 1 minus 1 upon mu this is the real depth this is the rise कितना उपर उठा है actual depth में से 1 minus 1 upon effective index लदेंगे medium का और हमारे पास rise निकल जार कितना उपर ये bottom उठा हुआ है तो ये आप लोग अराम से देख सकते हैं और इस topic को पढ़ने का मतलब है आपने 12th class का एक topic भी cover कर लिया है 12th का बच्चा हो चाए 10th का बच्चा हो reference depth निकालते कैसे इस steps आप इसे देख सकते हैं हमने सारे method उज़कर है हमने स्नेर से लोग भी उज़कर रहा है हमने यहां पर जो image बनाने का तरीका है वो भी उज़कर रहा है और हमने देख ला कि यह जो bottom है यह मुझको उपर उठा हुआ दिखाई यहां पर आपको यह चीज हो दिखाई देगी कि real depth apparent depth से तो बच्चो इस steps से आपने इससे सीख लाए कोई problem हो तो आप मज़े वाटसप कर सकते हैं message ला सकते हैं पूर सकते हैं thank you बच्चो